BBA की क्या full form होती है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। BBA की Full form होती है बैचलर ऑफ बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन, यानी कि बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन में ये एक तीन साल की स्नातक डिग्री होती है। यानी कि जैसे आप बीए करते हैं वो बैचलर ऑफ आर्ट्स होता है, बीएससी करते हैं तो वो बैचलर ऑफ साइंस होता है, और बीकॉम करते हैं तो वो बैचलर ऑफ कॉमर्स होता है। उसी तरीके से BBA करते हैं तो वो बैचलर ऑफ बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन होता है। ये एक तीन साल का अंडर ग्रेजुएट कोर्स होता है, यानी कि स्नातक स्तर की एक डिग्री होती है। और एम और इसके बाद एमबीए कर सकते हैं आप। एमबीए की Full form होती है मास्टर ऑफ बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन, यानी कि ये एक पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री होती है, यानी कि स्नातकोत्तर डिग्री होती है। और आप एमसीए भी कर सकते हैं। एमसीए की Full form होती है मास्टर ऑफ कंप्यूटर एप्लीकेशन।
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और English में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।